बिहार में महा गठ बंधन की गांट खुलने लगी है गठ बंधन के दलों के बीच का सामन ज़स्य बिगरने लगा है यह हम नहीं कह रहे यह गठ बंधन के दलों के बीच चल रही उठा पटक बता रही है बिहार में महा गठ बंधन में RJD बड़ी पाटी है और साथ में कि आई माले और साथी साथ मुके साहनी इसके सहयोगी हैं बिहार में मिशन दोहजार पचीस को लेकर तेजस्वी यादव अपनी यात्रा के दूसरे चरण में चंपारन के मद्दाताओं की नव्ज तटोलने वाले हैं पर्थम चरण में 9 सितंबर से लेकर 16 सितंबर तक तेजस से कॉंग्रेस का कोई लेना देना नहीं है तेजस्वी ने स्मार्ट मीटर को एक बड़ा मुद्दा बनाया है वहीं दूसरी तरफ कॉंग्रेस ने भी से मुद्दा बनाते हुए अपनी राहें अलग कर ली है हाला कि दोनों दलों की नीतियां नियत और उद्दे से एक है फ स्मार्ट मीटर को ही लेकर है परतेजस्वी की सभाओं में कारिक्रमों में सहयोगी दलों का कोई नेता नजार नहीं आ रहा है आर जेडी अकेले बिहार फटा करने की क्या तैयारी कर रही है क्या कॉंग्रेस अब आर जेडी के साथ घुटन महसूस कर रही है क्या CPI CPM का कद छोटा करने की आर जेडी तैयारी में है यह तो महागठवंधन के नेता जाने पर इतना तो साफ है कि बिहार में मिसन दोहजार पचीस की तैयारी में जुटी महागठवंधन की गाठ हरियाना के चुनाव परिनाम के बाद और धिली पर गई है RJD को लगता है कि Congress जो है पर जिवी है यानि RJD की बैसाखियों पर टिकी हुई है तो अनुदान पर जितनी सीटें Congress को RJD दे देगी उतनी ही सीटों पर Congress मान जाएगी जबकि Congress को लगता है कि वो राष्ट्रिय पार्टी है बिहार में उसका एक कैडर वोट बैंक है ऐसे में RJD को अब सबक सिखाने का वक्त आ गया है दो हजार पचीस में मोल तोल करने का वक्त आ गया है और ऐसे में अगर पार्टी पिछलगू बन कर रहेगी तो RJD के तरफ से आपको बता दे कि जब नितीश कुमार के साथ महागठबंधन की सरकार बनी थी सहयोग से ऐसे में Congress के खाते में कुछ खास नहीं आया था Congress के कई दिगज नेता मंत्री बनने के लिए तैयारी में थे पर मंत्री किसे बनाया जाए ये RJD सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव ने तै किया लोग सभाद चुनाव 2024 में भी Congress के कई बड़े नेताओं की लालू ने छुट्टी कर दी इसमें सबसे ज़्यादा चर्चा में पपुई यादव का मामला आया था पपुई यादव ने अपने पाटी का विले कॉंग्रेस में कर लिया बावजुद इसके लालू के जिद के कारण कॉंग्रेस ने यहां से उन्हें उमिद्वार नहीं बनाया हलाकि बाद में निर्दलिये परत्यासी के तोर पपुई यादव पुणिया से चुनाव जीत गए उनकी पत्नी रंजीता रंजन 36 गड़ से कॉंग्रेस की ही राज्यसभा की सदस्य हैं पर कॉंग्रेस चाह कर भी पपुई यादव के लिए कुछ नहीं कर पाई पुर्वराज यप पाल और बिहार के पुर्व मुख्य मंत्री के पुर्वसांसद पुत्र निखिल कुमार सिंग्को भी लालू ने औरंगाबाद से चुनाव लरने का मोकान नहीं दिया और यहां से नए चेहरे अभय कुसवाह को लालू ने समाजिक समीकरन के नए समीकरन की तहत चुनाव लरवा दिया हलाकि अभय कुस्वाहा चुनाव जीत गए पर निखिल कुमार के बहाने कॉंग्रेस को जरूर ये बड़ा सबक लालू ने दिया कि बिहार में तो वहीं होगा जो आर जेडी चाहेगी अब ऐसे में स्मार्ट मिटर के बहाने कॉंग्रेस और आर आर जेडी का संगठन है वो अपनी तैयारी में लगा हुआ है और कॉंग्रेस के नेता स्मार्ट मिटर के बहाने अपनी यात्रा में लगे हैं CPICPM भी बिहार में कानून ब्यवस्था की इस्तिती भूमी हदभन्दी और महंगाई को लेकर अलग जनान दोलन चला रही है जब महागठ बंधन है सभी नेताओं और पाटियों का लक्ष एक है तो फिर नीतिया क्यों अलग है ये तो आर जेडी कॉंग्रेस CPICPM माले और मु मुकेश साहनी का मन डोल रहा है और ये मन डोलना ऐसे ही नहीं है मुकेश साहनी सामने आकर बिहार की NDA सरकार के द्वारा चलाए जा रहे भूमी सर्वे का समर्थन कर रहे हैं तो भाजपा के नेता भी मुकेश साहनी को लॉली पॉप दिखा रहे है ऐसे में यह साप है कि 2025 के विधान सभाज चुनाव के पर